वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ पूछना चाहूँगा आप मेरे को बता दो 120Hz LCD या फिर 60Hz का AMOLED आप क्या चूस करोगे कॉमेट्स में मेरे को ज़रूर बताना तो हे गाइस कैसे आप मैं हूं मन आप दिख रहे हैं एंड येस रियल्मी नार्जों के जो अगले 20 सीरीज के फोन आने माले हैं उनके बारे में भी एक चीज़ पता चलिए है जो की बहुत इंपॉर्टन है तो आप इनमें अगर इंटरस्ट रखते हो तो पूरी वीडियो देखें वैसे मैं पूरी वीडियो देख लो क्योंकि य तो यहां पर मैंने सब कुछ नोट कर रखा है अपने सामने चलिए बतातों आपको क्या चीज़ होने वाली है पोको एक्स त्री जो है न उसका अगर आप डिजाइन देखोगे तो इस बार थोड़ा और डिफरेंट होने वाला है यहां पर अगेन और एक्सपेरिमेंट होन चार कैमरा से एक फ्लैश लाइट है काफी डिफरेंट लगेगा इस बार फोन देखने में बागी यार अगर आप देखोगे तो वह वीर्ड सी इतनी बड़ी पोको की जो ब्रैंडिंग दिख रहे है वह अभी फिलहाल के लिए इतनी अची नहीं लग रहे है बागी देखत पोको एक्ष्व में हम यहां पर डूवल पंच ओल देखने को मिलते हैं बहाँ पर हमें देखने को मिलने वाला है सेंटर पंच ओल जो की एक नई चीज हो जाएगी पोको के लिए शौमी के लिए नहीं वह तो हम रैड्मी नोट 9 परो में देख चुके है तो यह पर पोको स फरग यह सोच सकते हो जिसे की सेवन टैन और सेवन ट्वेल में बढ़ा था वैसे ही सेवन थर्टी टू पर आकर हमें डिफ्रेंस देखने को मिलेगा तो ज्यादा रियल लाइफ यूसेच में इतना को फरग दिखने हो नहीं मिलने वाला बट ऑन पेपर यहां पर एक नया प्रस्सर हो जाएगा जो कि हम कह सकते हैं कि अप ग्रेड हो गया यहां पर बागी यह इसकी बैटरी वह काफी बड़ी होने वाले हैं थर्टी थरी वाट्स का चार्जर होने वाला है जो कि अल्रेडी हमें अब शौमी के फोन पर दिखने को मिलने लग गया और यहां पर अब बात करते हैं अब बात करते डिस्प्ले यहां पर ना क्लियरली फोटो में देखने को पता चल रहा है कि शायद इसमें साइड माउंटेट फिंगमेंट स्कैनर हो सकता है तो अगर ऐसा कुछ होता है इन केस तो में इस बार आपको फिर से अमोलेट डिस्प्ले ना मिले 120Hz देखने हों मिल जाए वो भी LCD के साथ बढ़े हमें 240Hz का टच लेटेंसी यहां पर हो सकता है तो ऐसी कुछ चीज़े सामने आई है बट अगर मैं बात करूँ जैसे की रियल मी 7 परो जो है वो टीज कर मतलब सामने आ रहा है लीक हो रहा है कि यहां पर अमोलेट हो सकती है तो मैं भी पोको गए यहां पर थोड़ा सा आता है तो आप इसमें लेने में इंट्रस्टेड होंगे या फिर नहीं होंगे अच्छा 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 एक चीज और मॉम ने वीडियो डाल दी है एंड वह है मुगलेई चिकन की तो जो लोग नॉन वेच खाते हैं उनको यह रेस्पी बहुत पसंद आएगी तो है इस फैमिली अच्छे से ग्रो हो रही है तो अगर आपने उसको जॉइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक है जाके उसको सब्सक्राइब करो वहां पे भी बेल बडिन दबा के रखो अब बात करते हैं रियल्मी एक सेवन प्रो के बारे में इसका एक न सब्सक्राइब के साथ मिलके रियल्मी ने कुछ एक नया यहां पर निकाला हो तो डिफिनेटी यह प्रसेसर का एक फोन हमें देखने को मिल सकता है देखते है क्या बनता है क्या नहीं बनता बाग यार शौमी के मी 10T प्रो के बारे में एक नई चीज़ आई है तो नई सीरी में तो भाई फैमिली बड़ी होती जा रही है यह मी 10 सीरीज की तो मी 10 टी जो होने वाला है इसके अंदर एक मी 10 टी प्रो एडिशन होगा तो प्रो वाले के अंदर कुछ चीज़े आई है कि 5000 वह की बैटरी हो सकते है 144 हर्ट का यह में डिस्प्ले हो सकता है और 108 मेरा पिक् इंडिया में आता भी तो नार्जो 20 सीरीज के बार में बात करते हैं जो डिल्मी के आने वाले फोन होंगे नार्जो सीरीज में और कहने अभी सुनने को मिला था कि शायद हो सकता है कि नार्जो को सब ब्रैंड ही बनाते चाहे तो में भी नार्जो की तरफ से यह पहला नार्जो को det anarर्ष में अब पता नहीं 20 कि 20 Pro में होगा नार्जो सीरीज अभी तक क्लेको इंप्रेस्ट करनी पाई मैं और को इंता पसंद नहीं है नार्जो का बागी देखते हैं आने वाले डाइम में क्या बनता है नार्जो सीरीज के साथ ठीक है G90 एक अच्छा प्रस्वासर है बट किती बार यूज करेंगे अब जादा बट जा रहा है तो चलिए यह थे सारके सारे अपडेट्स पोको की तरब से शौम की तरब से रियल मी की तरब से और नार्जो की तरब से तो आए होब आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आई है तो लाइक कर देना फेवरेट पांट बता देना एंड आप मैं मै चानवाले के रिखिक है याल की स्मालिक और अल्वेस से गए है लव यू बाइबाए